हेलो फ्रेंज बेलकम बैक माई यूटूब चैनल टूड़ पॉइंट होने वाला है यानि बहुत ही महातपूर कुश्चिन है कोई वह ऐसा एक्जाम नहीं होगा जिसमें ये कुश्चिन पूछे नहीं है मतलब हर बार रिपीड़ कुश्चिन है तो उसी पर आज हम लोग चर गराफ सुलेवर फ्रसली जो है होम साइंस है क्या है यूम साइंस में आप लोग को पता है कि पेपर आप लोगों का जो है आपका हॉस पारकांगर इन तो देखे, question पूछा जाता है, संचार के अर्थियों परिभासा बताईए, बहुत बार पूछा गया question है, तो इसलिए मैंने इसको very important question के रूप में आप लोगों को दिया है, कि ये very important है, आपको बिल्कुर रट लेना है संचार, ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या देखें हमारे लिए कि संचार कोई नया सबते है, जब से समाज, या समाज का निर्मार हुआ, या समाज के संचालन पर क्रिया की बात की जाए, वहां से संचार पर क्रिया शुरू हो जाती है, चाहे अपकी परसार सिच्छा हो, जब किसी हमें परसार, अगर हम लोग परसार सिच्छ education को चला पाना और शंभो बात है तो संचार की जो ये है आधिकाल से ही मनुस्त बिभिन मुद्राओं के माध्यम से क्या करते थे संचार करते थे तीक है जब वो बोलना नहीं जाते थे तो अपने हाव भाव से अपनी भावनाओं को विव्यक्त करते थे संचार करते थे थीक है लेकिन जैसे जैसे परिवर्तन होता गया वैसे वैसे संचार के जो रूप है वो change होते गए बात आप लोग समझ रहे होंगे कि जब लोग बोल नहीं पाते थे आदमानों तब भी वो अपने हाव-भाव से संचार करते थे एक दूसरे को इसारे में बात करते थे दीरे दीरे जैसे जैसे हमारी सब्यताओं का भी कास होता गया वो लोग बोलना चालना सीखे तो ऐसे आमने सामने तो सबसे पहले जो संचार होती थी वो आमने शामने ही बैट कर होती थी फिर दीरे दीरे क्या होता गया जो है जितना ज़्यादा जो ह माद्रम बहते गहें फ़शेंसे संचार के नहीं तरीके आगें जैसे कि आप लोगों ने आभ सभी इस्टेगोम चलाते होंगे तो इस्टेग्राम में एक वीडियो वायाल हो रही थी आम मैंने देखा तो जैसे जैसे तकनीक बढ़ती जा रही है लोग पहले एक दूसरे को गाली देते थे अभी जब दिल में कोई भरास होती है तो स्टेटस लगा दो याग, देखेंगे, देखेंगे ना तो यह सारी बाते आ जाती है तो इस तरीके से संचार का जो है विकास होता गया, तो संचार आज का नहीं है, बहुत पहले से लोग आमने सामने करते थे, पिर पत्र लिख करते थे, फिर टेली फोन से करने लगी, यानि फोन आ गया, दुलदर्शन, रेडियो, इस तरीके से ये संचार माध्यम बढ़ता चला गया, ठीक है, तो आज बहुत सारे ऐसे माध्यम है, जो संचार के माध्यम बने है, आला कि बाकि आओर आप लोग को आगे पेपर में देखने को मिलेगा, तो ये तो एक मैंने आपको जनरल बाते बताई है, किसके बारे में, संचार के बारे में, तो आई होब आप संचार समझ गया होंगे, क्या होती है, अब यहाँ पे हम लोग किताबी जो ग्यान है उसको देख लेते हैं सबसे में हमारे लिए किताबी ही होता है तो यहाँ पे जो है आपका क्या लिखा है संचार या संपेच्छड या संदेश वाहन सब्द किसका कहां से उत्पन हुआ है तो यह लैटिंग भासा के communication से हुआ है कहां से हुआ है तो संचार को इंगलिस में हम लोग communication ही बोलते हैं तो communication सब्द से हुआ है सब्द का हिंदी रुपांतरान है जिसकी उत्पत्ति कहां से हुई तो लैटिंग भासा के जो सब्द है communeuse से हुई है जिसका अर्थ होता है common यानि कि common का अर्थ हो गया समान बनाना ठीक है common हम लोग के तें नहीं ये तो common है यार ये तो होता रहता है तो common का मतलब ही हो गया to make common यानि कि समान बनाना समान कर देना ठीक है तो ये हो गया आपका क्या common इसका आर्थ होता है और अर्थात बिचार या तत्थ को कुछ ब्यक्तियों में ठीक है क्या है तो कुछ ब्यक्तियों में शमान बना देना अता संचार या संपेच्छर शमवाहन ठीक है क्या आप संपेच्छर भी कह सकते हो संचार को communication कह सकते हो संपेच्छर संदेश वाहन इन सब्दों में आप इसको जान सकते हैं, इसका आर्थ होता है, बिचारों तथा सूचनाओं को एक ब्यक्ति से दूसरे ब्यक्ति तक पहुचाना की उन्हें ज्यान के साथ समझ सके, ठीक है, क्या हो गया, कहने का मतलब क्या है, कि संचार का मतलब होता है, कि एक ब्यक्ति से दूसरे ब्यक्ति तक क अपनी सूचनाओं या अपने विचारों को ब्यक्ति करना या पहुचाना होता है ठीक है उसके बाद अगर हम लोग को आगे बात करेंगे कहने का मतलब सी पॉर्षिप इतना है कि संचार क्या होता है संचार दो बेक्तियों के मत्द ऐसा संबंध होता है या ऐसा संबंध या जो होता है एक बेक्ति दूसरे बेक्ति के साथ क्या करते है अपने विचारों अपने सूचनाए जो उनके अभी ब्यक्ति होती है, दूसरे ब्यक्ति तक पहुचाते हैं। ठीक और पहुचाने पे क्या होता है, वो ज्ञान सकें तथा समझ सकें इस तरहा संचार का जो एक ये होता है, एक ये दूई मार्गिये होते हैं। तो यह क्या होते हैं दूई मारगी होते हैं इसके बाद आप लोग देखेंगे इसके लिए अवर्शेक है कि यह संबंधिक ब्यक्ति तक इस अर्थ में पहुच सके जिस अर्थ में संदेश वाहन करता ने उस विचारों को अस्थानांतरित किया है कहने का मतलब इतना है कि हम क कोई विचार क्या कर रहे हैं उसको दूसरे ब्यक्ति तक पहुचा रहे हैं तो उसी के जो हो यह दो मारगी होता है कोई इसको कैसे लेता है कि कोई इसको सही अर्थ में लेता है तो कोई दूसरे अर्थ में लेता है देखिए कई तरीके के जो हैं तत्त सामने आते हैं बहु सारे ऐसे नियो जाते हैं जिसको लोग कुछ उसको गलत वे में ले जाते हैं तो कुछ सही में ले जाते हैं अभी हमने आपको बताया कि ताना मानने का नया तरीका इस्टेटस लगा लीजिए आप कोई चीज आप कोई सुविचार लिखेंगे लेकिन वही हर व्यक्ति देखे यही होती आपकी दो मारगिये या टू वे ठीक मैंने आपको जश्ट एक इंग जांपल दिया है कि इस तरीके से होता है एक ही बात को दो अर्थों में समझना ठीक है चलिए आगे देखेंगे आगे आपका क्या लिख रहा है आगे ठीक है आपका है जिस रूप में यदि हम हमने कुछ बोला या लिखा है यह तथा पढ़ने से या सुनने वाले उसे प्राप्त करने पर उस अर्थ में नहीं लेता है तो उसका वास्तवी कर्थ ही वास्तवी कर्थ है तब इसे संचार नहीं कहा जा सकता है ठीक है तब यह संचार नहीं होगा जब जिसको जो सब्द लिखा हुआ ईन्हें कहा कि जब हम किसी बेक्टी से अपनी वічार को अभी बेक्टी कर रहे हैं तो वो बेक्टी अगर उसको सही माइने में उस चीज़ को लिया तो वो सन्चार होगा लेकिन अगर उसके उस negative point को उसमें choose किया तो वो सन्चार नहीं कहलाता है बस इतनी सी बात याद रखिएगा आगे आप लोग देख सकते हैं आगे आप लोग क्या देखेंगे देखेंगे यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं संचार एक ब्यक्ति से दूसरे ब्यक्ति को संदेश देने तथा प्रसपर समझ पैदा करने की प्रक्रिया संचार क्या है एक ब्यक्ति से दूसरे ब्यक्ति को संदेश देने या प्रसपर संबंध पैदा करने की प्रक्रिया है या संदेशों के बिन्मे की प्रक्रिया है यानि बिन्मे का मतलब लेंदेन की प्रक्रिया है उनके विचार को लो अपने विचार को दो या प्रक्रिया लि लिखित या मोखीक ही नहीं हो सकती है जिसका बीदमें हम लोग किसके crimp твор wediwork in इसारे कर देते हैं ठीक है अपने हाव और के करते हैं मौन का मैण करते ये सभी तरीके क्या होते हैं आपके संचार के होते हैं इन सभी को संचार में ही रखा जाता है I hope आप लोग संचार के अर्थ को समझ गए होंगे संचार सब्द की उत्पत्ति कहां से हुई है तो लैटिंग भासा के कहां से हुई है तो यह हुई है आपकी जो है अच्छा यहाँ पर एक चीज देखे थोड़ा से मेरे से मिश्टिक हुआ यह लैटिंग भासा नहीं रहेगी यहाँ पर रहेगा जो है अगल थीक है अगल भासा के कम्यूंकेशन जो है कम्यूंकेशन सब्ध का हिंदी रुपांतरा है जिसका लैटिंग भासा में देखे यहाँ पर होगा जिसका लैटिंग भासा में कम्यूंस से हुआ है इस तरीके से आपको पढ़ना है जिसका आर्थ क्या होता है common यानि कि विचार जो है to make common यानि कि सभी के बीच एक समान में बनाना या common कर देना ठीक है चलिए अब इसके हम लोग definition देखेंगे जो कि आपके paper में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है तो इसको भी हमने कुछ कई definition को हमने आपके लिए दिया है अगर इतना भी आप लोग लिख देते हैं जितना मैं आपको लिख के दे रहे हूं जितना मैं बोल रहे हूं इतना भी इसके अंसार तो अच्छा यहाँ पर नाम ही जो हो गया गलत हो गया Charles E क्या है रेड फोल्ड फोल्ड नहीं होगा यहाँ पर पूरा गलत लिख दिया इस ने जब यह कभी कभी default हो जाता है ना ओके तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि संचार संचार से ताथ पर संचार से तातपर ब्यापक छेत्र से जिसके मादें से मानो तत्र याराय का और धान परदान करता है क्या है तो संचार का तात्पर किस से होता है एक व्यापक छेत्र से होता है जिसके मादिम से अपमानों क्या कर रहा है अपनी तत्थ या राय का अरधान परदान करता है ये किस ने कहा है चार्ष रीड फिल्ड ने कहा है ठीक है रीड फिल्ड ने कहा है ये आपका पहला डिफ कि अगर हम लोग बात करेंगे तो दूसरा definition किसने कहा है तो दूसरा कहा है संचार एक दूसरे के मद सुचना तथा समध्दारी बनाए रखने की परक्रिया होती है किसने कहा है थियो हेमन ने कहा है तो इनका कहने का मतलब क्या है? इनका कहने का मतलब है संचार क्या है तो संचार एक दूसरे के मज समदारी बनाई रखने की एक परकिरिया होती है दिन नेश्ट डिफनीशन अगर हम लोग देखेंगे तो ये किसका है तो ये है आपका न्यूमेन तथा समर का इन्हों ने कहा है संचार दो या दो से अधिक ब्यक्तियों के बीच तत्थों या विचारों राय तता भावनाओं का अरदान प्रदान होता है बहुत अच्छा डिफनीशन है इनका कहने का मतलब है कि संचार का अर्थ होता है दो या दो से अधिक ब्यक्ति क्या कर रहे हैं दो या दो से अधिक बेखते हैं जो उनके बीच तत है यानि कोई जो अभी आप लोगों ने देखिए मैं इस्टाग्राम चलाती हूं सब चलाते हैं तो इस्टाग्राम पर भी हुआ था कि दो औरते बात कर रहे होते हैं तो कहते हैं हाई स्पीड में डाटा क्रांस क्या ट्र यह होती है आपके संचार यही होती है और यह सबसे बड़िया उधारन है कि आपके गाउ मोहले की जो औरतlahे होते हैं वह बख़त अच्छे से अपने डाटा को क्या करती हैं ट्रासपर करती है यानि संचार करती है कोई भी बात उनके पेट में नहीं पचेगा वो उनसे कहेंगी वो उनसे कहेंगी वो उनसे कहेंगी फलाने की बहु ऐसी है तो फलाने की बहु ऐसी है वो उनसे बताएं तो वो उनसे बताएं इस तरह से पूरे मोहलने में पता होता है कि फलाने की बहु ने कोई गलती की है त इसने कहा है, फिर जी मेर ने कहा है, संचार सब्दों में पत्रों, सूचनाओं में, विचारों में, एवं संपत्यों के अधार पर बदान करते हैं, संचार हम लोग कैसे करते हैं, सब्दों में करते हैं, हम आपको कैसे बता रहे हैं, सब्दों में बात करें, कोई पत्र लिखकर आपको बताता है, कोई सूचना देता है आपको, कोई अपने विचारों से करता है, कोई संपत्यों के अधार पर करता है, यह जितने भी साधन होत किसी ना किसी माद्यम से संचार होता ही होता है चलिए नेश्ट डिफनीशन हम लोग देखेंगे नेश्ट डिफनीशन जो है यह किसका है जेपी लिंगल का है किसका तो जेपी लिंगल का है यह क्या लिखते हैं तो लिखते हैं यह प्रक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक ल सकता है तो यही इनों ने कहा है JP LINGAL ने कहा है कि संचार क्या प्रक्रिया जब दो या दो से अधिद बेक्त अपने विचारों या तत्थों या अनभूतियां जो है या उनके जो भाव हैं वो इस परकार से ब्यक्ति कर रहे हैं या इस परकार से बता रहे हैं कि उसका समान अर्थ निकल सके उसे ही संचार कहते हैं और हम लोग देखेंगे कि संचार एक परकिरिया है जिसमें संदेज सरोथ से प्राप्थ करता तक अस्थान अंतृत किया जाता है क्या है तो उनका कहने का मनला भाई संचार एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें संदेश जो स्रोत होता है जिसके माध्यम से आपको संदेश दे रहें वो प्राप्त करता तक क्या कर रहा है संदेश स्रोत के माध्यम से किसी स्रोत के माध्यम से अस्थान अंत्रित किया जाता है किस प्राप्त करता तक जो उसे प्राप्त करता है यह किस ने कहा है तो यस वी शूपे के अंसार किसके अंसार है यस वी शूपे के अंसार ओके नेश्ट डिफनीशन हम लोग देखेंगे नेश्ट और हमारा लाश्ट जो डिफनीशन है वह है वह परक्रिया जिसमें सूचनाव, निर्णय तथा निर्देशन एक समाजिक तंत्र से होकर इस तरह से गुजरते हैं जिसे से ग्यान, विचार तथा अविविक्तियां बनती हैं तथा परिवर्तित होती हैं उसे ही हम कहते हैं यह किस ने कहा है तो लूम्स ने कहा है ओके आई होब आप लोग सभी डिफनीशन को समझ गये होंगे आप लोग बस कुछ नहीं करना है एक बार ध्यान से पढ़ लीजिए और इसको कही ना कही नो डाउन कर लीजिए या इसके शॉड ले लीजिए आपको जो भी अच्छा लगता है आप करिए आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है और मैं यहां पे आपको क्या कह रही हूं तो 99 परसंट भी नहीं पूरे 100 परसंट आपको लिखके दे रहे हूं कि यह आपके पेपर में आने ही आने हैं ठीक है इसमें कोई भी दो राय नह ही है तो बिल्कुल इस टॉपिक को आपको बिल्कुल रट लेना यानि इस कोईस्चन को बिल्कुल आपको रट लेना है यह समझाए आपका मॉडल पेपर आउप पेपर जो भी कहना चाहें कह सकते हैं ओके तो आई वब आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी पसंद करिएगा शेयर करिएगा चैनल पे नई हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा निष्ट वीडियो में फिर्मेते हैं तब तक के लिए बाबाय जैएंग